Hey guys, welcome to my channel teachestolearn. जैसा कि आपको पता है, हमने class8th की ncert शुरू करी है और इसी सीरीज़ में 3 चैप्टर्स ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम क्या है, combustion and fuel. So let's start our topic. We use different kinds of fuel for various purposes at home. यहाँ पे इन्होंने बोला है कि हम अलग-अलग तरह के फ्यूल यूज़ करते हैं अलग-अलग कामों के लिए अपने घरों में, इंडस्ट्रीज़ में और ऑटोमोबाइल्स, मतलब कि जो हमारे व्हीकल्स हैं उनको चलाने के लिए हम क्या करते हैं, अलग-अलग तरह के फ्यूल्स का यूज़ करते हैं। क्या आप कुछ फ्यूल्स का नाम बता सकते हैं जो अप-, हम अपने घरों में यूज़ करते हैं? तो यस, हाँ, हम अपने घरों में क्या-क्या यूज़ करते हैं। वुड हो गया, क्योंकि वुड, अ, अगर जैसे कोई चूल्हे वगैरह पे खाना बना रहा है तो वो लकड़ियों का यूज़ करके बनाएगा, तो ये क्या हो जाएगा कि वुड, हम वुड को यूज़ कर रहे हैं खाना बनाने के लिए। और क्या हम यूज़ कर सकते हैं अपने घरों में एज अ फ्यूल? coal हो गया, कोयला हो गया, उसको हम यूज़ कर सकते हैं। काव डंग, जो उपले होते हैं उसको यूज़ किया जाता है घरों में एज अ फ्यूल खाना वगैरह बनाने के लिए। तो ये तो है जो हम घरों में यूज़ करते हैं एज अ फ्यूल। अब उसके बाद क्या है, name a few fuels used in trade and industry. कुछ ऐसे फ्यूल्स के नाम बताइए जिन्हें हम इंडस्ट्रीज़ में यूज़ करते हैं या फिर ऑटोमोबाइल्स, गाड़ियों को चलाने के लिए यूज़ करते हैं। तो उसमें क्या आ जाएंगे, सीएनजी आ जाएगा, compressed natural gas, diesel, petrol, ये सारी चीज़ों को हम यूज़ करते हैं ऑटोमोबाइल्स को चलाने के लिए। तो वहाँ उन्होंने आगे यही बोला है कि जब हम ये लिस्ट बना रहे होंगे तो उसमें यही सारी चीज़ें आई जो हम पहले ही बता चुके हैं। You are familiar with the burning of candle. अब आप कैंडल को जलाने से तो फेमिलियर होंगे ही कि हम जब कैंडल को जलाते हैं तो वो कैसी जलती है और जब हम coal को जलाते हैं तो कैसे जलती है, और इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होता है। तो हम गेस कर सकते हैं कि जब कैंडल जलती है तो वो विद अ flame, मतलब जब हम कैंडल जला रहे हैं तो उसकी एक flame होगी इस तरह उसकी, वो एक flame के साथ जलती है। पर जब हम एक कोयला जलाते हैं तो कोयले में सीधा ऐसी कोई उसकी flame नहीं बनती है। तो यहाँ पे भी उन्होंने यही सब बताया हुआ है कि जब भी हम कैंडल जलाते हैं तो वो एक flame के साथ जलती है, पर कोयले में flame नहीं होती। इसी तरह के सिमिलरली हम और भी मटेरियल्स फाइंड कर सकते हैं जो, जो जब जल रहे हों तो उनकी कोई भी flame ना हो, जैसे कि कैंडल में होती है। Let us study the chemical process of burning and type of flame produced during this process. तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे कि जो बर्निंग है, आखिर ये जो कोई भी चीज़ जल रही है तो उसका केमिकल प्रोसेस क्या है, और अलग-अलग टाइप्स के flame पढ़ेंगे। जब भी कोई भी चीज़ जलती है तो जो flame प्रोड्यूस हो रही है उसकी डिफरेंट टाइप्स क्या है, जैसे कि, अ, कैंडल में किस तरह की flame है और या और भी दूसरे जो सब्सटेंसेस हो गए वहाँ पे किस तरह की फ्लेम्स प्रोड्यूस हो रही हैं, ये सब हम स्टडी करेंगे।
तो जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है इस चैप्टर का वो क्या है, what is combustion, की combustion क्या होता है। अब हमने जो class7th है, class7th में जब मैंने आपको चैप्टर रीड कराया था तो उसमें हमने magnisium रिबन के बर्निंग वाली एक्टिविटी करी थी। अगर आपको याद हो तो यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि जब हमने उसमें एक्टिविटी करी थी तो ये जब बर्न कर रहा था तो बहुत ही ज़्यादा क्या प्रोड्यूस कर रहा है, लाइट प्रोड्यूस कर रहा है और हीट प्रोड्यूस कर रहा है। और ये लाइट और हीट प्रोड्यूस करने के साथ साथ magnisium ऑक्साइड भी प्रोड्यूस करता है जब भी हम magnisium रिबन को जलाते हैं तो। We can perform a similar activity. अब इसी तरह की सिमिलर एक्टिविटी जैसे हमने magnisium को लेके उसको बर्नर में जलाया था, उसी तरह की सिमिलर एक्टिविटी हम magnisium की जगह किसको लेके करते हैं, चारकोल को लेके करते हैं। होल्ड अ पीस, मतलब चारकोल का एक पीस लेके उसे पेयर ऑफ टोंग, जो टोंग है उसमें इसे होल्ड करना है और उसे flame के नज़दीक लेके जाना है, चाहे कैंडल की flame हो गई या फिर बंसल बर्नर की flame हो गई। तो इसमें भी हम क्या ऑब्जर्व करेंगे, हम देखेंगे कि जो चारकोल है वो एयर में जब भी बर्न हो रहा है या फिर जो coal है वो भी जब एयर में बर्न हो रहा है तो इनके बर्न होने से क्या प्रोड्यूस होगा, कार्बन डाइऑक्साइड, हीट और लाइट। magnisium के बर्न होने से क्या प्रोड्यूस हो रहा था, magnisium ऑक्साइड, हीट और लाइट तो वहाँ भी प्रोड्यूस हो रही थी और हीट और लाइट यहाँ भी प्रोड्यूस हो रही है। हीट और लाइट तो दोनों में प्रोड्यूस हो रही है क्योंकि ये बर्न कर रहे हैं। जब magnisium रिबन बर्न किया तो magnisium ऑक्साइड प्रोड्यूस हुआ और जब चारकोल और coal बर्न करे तो क्या प्रोड्यूस हो रहा है, इनके बर्निंग से कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है। तो ये आप याद रख सकते हैं कि magnisium के बर्न होने से magnisium ऑक्साइड और चारकोल के बर्न होने से कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है। बाकी हीट और लाइट तो दोनों में कॉमन ही है। एक केमिकल प्रोसेस, अब combustion जिसके बारे में हम देख रहे हैं, ये जो combustion है असल में है क्या, एक केमिकल प्रोसेस है जिसमें जिस सब्सटेंस को हम जला रहे हैं जब वो एयर में प्रोड्यूस ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है और उसके बाद हीट प्रोड्यूस करती है। जैसे कि हमने देखा हीट और लाइट प्रोड्यूस हो रही थी, एयर में ये जल रही थी, एयर में ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ये जली और हीट प्रोड्यूस हुई। तो ये जो केमिकल प्रोसेस है जिसमें ये सारी चीज़ें हो रही हैं, क्योंकि उसका केमिकली वो चीज़ बदल जा रही है। अब magnisium बर्न होके magnisium ऑक्साइड बन जा रहा है तो केमिकली तो चेंज आ ही रहा है। तो इसीलिए ये क्या है, एक केमिकल प्रोसेस है जिसमें कोई भी सब्सटेंस ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके हीट प्रोड्यूस करता है, उसे हम क्या कहते हैं, combustion कहते हैं। ये तो हो गया combustion. अब जिस सब्सटेंस को हम जला रहे हैं उसे कंबस्टिबल कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे magnisium कंबस्टिबल था, इसे फ्यूल भी कहा जाता है। अब ये जो फ्यूल है मतलब कोई जलाने वाली चीज़ सॉलिड भी हो सकती है जैसे कि magnisium, लिक्विड भी हो सकता है जैसे कि हम, अ, एलपीजी जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस होती है, ये क्या है, लिक्विड होता है और उसको हम होम्स में एज अ फ्यूल यूज़ करते हैं। और गैस, गैस भी हो सकता है जैसे कि सीएनजी जिसे हम व्हीकल्स में यूज़ करते हैं एज अ फ्यूल। तो ये सब क्या है, जो जलाने वाली चीज़ है, मतलब जो फ्यूल है, जो कंबस्टिबल सब्सटेंस है, वो सॉलिड, लिक्विड और गैस इनमें से कुछ भी हो सकता है। Sometimes light is given off during combustible either as a flame और ग्लो। हमें पता है जैसे magnisium बर्न हुआ तो लाइट भी पैदा हुई और हीट भी पैदा हुई। वही इन्होंने यहाँ कहा है कि लाइट प्रोड्यूस होगी या वो flame की तरह जैसे कि मोमबत्ती में होता है, या फिर एज अ ग्लो जैसे कि यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है। यहाँ पे एक flame की तरह नहीं, पर हमें एक ग्लो जैसा भी तो दिख ही रहा है ना कि magnisium के बर्न से प्रोड्यूस हुआ है। वही यहाँ पे इन्होंने बोला है। इन दिस, वही इन्होंने बोला है कि जो रिएक्शन है उसमें magnisium और चारकोल को और coal को हमने जलाया, ये क्या है, एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है। We we were told that food is a fuel for our body. यहाँ पे बूझो कह रहा है कि हमने कहा था कि फूड हमारी बॉडी के लिए फ्यूल है। कैसे? क्योंकि हमारी बॉडी जब फूड खाती है तो वो भी क्या हमारी ब्रोकन डाउन होती है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में और हीट प्रोड्यूस करती है। जैसे कि बाकी फ्यूल कर रहे हैं वो भी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जल रहे हैं और हीट प्रोड्यूस कर रहे हैं, पर ये फूड हमारी बॉडी के अंदर जाके ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके हीट प्रोड्यूस करता है और हमारी बॉडी को एनर्जी देता है। ये सब हम class7th में पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पे इन्होंने एक एक्टिविटी दी है कि आपको कुछ सब्सटेंस कलेक्ट करने हैं, ये मटेरियल्स, और देखना है कि इनमें से कौन सा कंबस्टिबल मतलब कि कौन सा जल जाता है और कौन सा नहीं जलता है। क्योंकि हमने देखा जो कंबस्टिबल है वो सब्सटेंस कौन से होते हैं, यहाँ पे देखा था ना कि जिनको हम जला रहे हैं, मतलब जो फ्यूल जिन्हें हम जला रहे हैं उसे कंबस्टिबल या फिर फ्यूल कहते हैं। अब जिन्हें हम नहीं जला सकेंगे उन्हें क्या कहेंगे, नॉन कंबस्टिबल सब्सटेंसेस कहेंगे। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले वुड है। जो वुड होगा क्या हम उसे जला सकते हैं? यस, वो कंबस्टिबल है, वो जल जाता है। पेपर भी कंबस्टिबल है। आयरन नेल ये नॉन कंबस्टिबल में आएगा क्योंकि इसको जलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है एज़ कंपेयर टू ये जो बाकी ऑप्शंस हैं। कैरोसिन ऑयल ये भी कंबस्टिबल है। स्टोन पीस मतलब पत्थर, ये भी नॉन कंबस्टिबल में आ जाएगा। उसके बाद स्ट्रॉ मतलब सूखी घास, ये भी जल जाएगी। चारकोल ये भी जल जाएगा। मैस्टिक जल जाएगी। जो ग्लास होएगा ये भी किस में आ जाएगा, नॉन कंबस्टिबल में आ जाएगा। तो ये क्या हो गए, हमने इस टेबल को फिल कर लिया है कि कौन सा मटेरियल कंबस्टिबल और नॉन कंबस्टिबल है। इसके बाद इन्होंने कहा है कि आप कुछ और सब्सटेंस के भी ढूंढ सकते हैं कि जो कंबस्टिबल हो और आप इस टेबल में उसे ऐड कर सकते हैं।
Now let us investigate condition. अब हम देखते हैं कि कंबस्टिबल मतलब किसी चीज़ को जलाने के लिए, Combustion कराने के लिए हमें कौन-कौन सी कंडीशंस चाहिए होंगी। यहाँ पे इस एक्टिविटी में इन्होंने क्या किया है, एक जार लिया है, इसके नीचे दो लकड़ियाँ रखी हैं और इसमें कैंडल को जलाया हुआ है, तो हमें दिख रहा है कि ये जल रही हैं, ठीक है। और दूसरे फिर इसी को ही क्या किया, यहाँ से जो ये लकड़ी थी जो नीचे से क्योंकि हवा जा रही थी उसको इन्होंने हटा दिया और यहाँ पे बिल्कुल ही हवा जानी बंद हो गई। तो हमने क्या देखा, जो कैंडल थी वो बुझ गई। और थोड़े टाइम बाद जब हमने इसको बिल्कुल चारों तरफ से हर जगह से कवर कर दिया तो यहाँ पे जो थोड़ा सा धुआँ भी दिख रहा था वो भी यहाँ इस तीसरी फिगर में गायब हो गया है। तो अगर हम इस इस एक्टिविटी को ऑब्ज़र्व करेंगे तो हम क्या देखेंगे, तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो बर्निंग के लिए, ये आप घर में भी ट्राई कर सकते हैं अपने बड़ों की प्रेजेंस में कि अगर हम जलाएं तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि अगर हवा नहीं मिल रही है इस कैंडल को तो फिर ये जो कैंडल है ये क्या करती है, बुझ जाती है। मीन्स हमें इससे क्या समझ में आया कि जलने के लिए we find that for combustion, combustion के लिए एयर क्या है, एक नेसेसरी प्रोसेस है, मतलब एक नेसेसरी चीज़ है कि एयर के बिना जो सब्सटेंस है वो अगर कोई भी सब्सटेंस हो, चाहे कैंडल हो चाहे कोई भी, वो जल नहीं सकती है। द जैसे हमने देखा जो कैंडल थी ए केस ए में ईजिली बर्न हो रही थी क्योंकि उसके नीचे से उसे हवा जा रही थी, और बी केस में जब उसमें एयर एंटर नहीं हुई चिमनी में तो फिर जो flame हो गया पूरा फ्लिकर हो गया, मतलब कि बुझ गया और स्मोक प्रोड्यूस हुई। और केस सी में थोड़े टाइम बाद वो बिल्कुल ही जो उसका स्मोक था, जो धुआँ था, वो भी बिल्कुल ही गायब हो गया क्योंकि वहाँ पे एयर अब कुछ टाइम हो गया जहाँ और ए, कुछ टाइम तक एयर बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं रही। तो यही चीज़ें हुआ है। यहाँ पे थोड़ा एयर थी तो ये अच्छे से ग्लो कर रही थी, और यहाँ पे एयर गायब हो गई तो स्मोक हुआ, धुआँ हुआ। और थर्ड में थोड़े टाइम बाद जब एयर बिल्कुल ही नहीं मिली, क्योंकि अब इस सेकंड फिगर में थोड़ी सी तो एयर इसके अंदर चली ही गई ना, क्योंकि यहाँ से हमने हटाया थोड़ी एयर इसके अंदर गई, तो इस ग्लास के अंदर जितनी देर तक एयर प्रेजेंट थी उतनी देर तक तो इसमें धुआँ हुआ, और जब एयर बिल्कुल ही ख़त्म हो गई तो फिर जो धुआँ था वो भी बिल्कुल क्या हो गया, गायब हो गया। तो इससे हमें यही पता चला कि एयर क्या है, एक नेसेसरी चीज़ है Combustion के लिए। We have read, यहाँ पे मुझे बोल रहा है कि हमने देखा है कि सन भी अपनी हीट और लाइट प्रोड्यूस करता है, तो क्या ये भी Combustion है, एक तरह का Combustion है? नहीं, हम इसे Combustion नहीं कहेंगे क्योंकि जो सन हीट और लाइट प्रोड्यूस कर रहा है वो न्यूक्लियर रिएक्शन से कर रहा है, और जो न्यूक्लियर रिएक्शन है इसके बारे में अपनी हायर क्लासेस में स्टडी करेंगे। एक्टिविटी थर्ड फोर पॉइंट थ्री दी गई है। यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है, चाहे तो आप जलता हुई लकड़ी या फिर चारकोल को तावे पे रखें और उसके बाद उसे ग्लास जार, टम्बलर या फिर ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक जार से कवर कर दें। तो हम देखेंगे थोड़े टाइम बाद चारकोल जलना बंद कर दिया है। तो इसके ना जलने का कारण क्या है, हम अभी देख के आए हैं, क्योंकि उसे हमने जार से पूरा ढक दिया है। तो एयर की एब्सेंस में वो जो चारकोल था, वुड था, वो बिल्कुल ही जलना बंद हो गया। तो यहाँ पे इस एक्टिविटी से भी हम यही बताना चाह रहे हैं कि एयर ज़रूरी है Combustion के लिए। You might have heard, हमने देखा है कि अगर किसी भी पर्सन के क्लोथ में आग लग जाती है तो उसे कवर कर लिया जाता है ब्लैंकेट से। ऐसा क्यों? क्योंकि जब हम कवर कर लेंगे कि उसकी बॉडी को ब्लैंकेट से तो वहाँ पे भी एयर नहीं आएगा, उसकी बॉडी में एयर नहीं आएगा, क्योंकि और एयर से ही आग क्या होती है, फैलती है। और जब हम उसे कवर कर लेंगे तो एयर जो है और ज़्यादा नहीं फैलेगी और उसकी बाकी बॉडी पे और ज़्यादा एयर, सॉरी, जो आग है वो उसको इफ़ेक्ट नहीं डालेगी। इसीलिए हम उसे जल्दी से कवर कर लेते हैं ताकि एयर का जो कनेक्शन है उसकी बॉडी से टूट सके। Now recall some of your experiences. अब हम यहाँ पे देखते हैं, उन्होंने हमारे कुछ एक्सपीरियंस की बात करी। ये आप डेली लाइफ में ऑब्जर्व करते ही हैं कि जब हम माचिस जलाते हैं तो क्या वो अपने आप जल जाती है? ऐसा तो नहीं होता। हमने जब हम पीस ऑफ पेपर जलाते हैं तो कैसे जलती है? पेपर को मैच स्टिक उसके पास लेके आते हैं और उसके बाद ही वो जो पेपर है वो जलता है। तो क्या जो पीस ऑफ वुड है वो भी उतनी ही जल्दी जल जाएगा? अभी तो हमने जैसे पेपर के पास माचिस लाई और वो जल गया, तो क्या जब हम लकड़ी के पास भी माचिस लेके आएंगे तो वो जल जाता है? ऐसा तो नहीं होता, लकड़ी को जलने के लिए तो टाइम लगता है। ठीक है, आगे इन्होंने क्या बोला है कि क्यों हमेशा हम पेपर और केरोसिन का यूज़ करते हैं लकड़ी या फिर कोयले को जलाने के लिए। तो ठीक है, ये सब भी हम देखते हैं कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो लकड़ी और कोयला है उसको जलाने में तो ज़्यादा टाइम लग रहा है, पर जो केरोसिन ऑयल है वो बहुत मिनटों में आग पकड़ लेता है। इसीलिए हम केरोसिन का यूज़ करते हैं या फिर पेपर का यूज़ करते हैं लकड़ी और कोयला को जलाने के लिए। तो क्या आपने फॉरेस्ट फायर के बारे में सुना है? जो फॉरेस्ट फायर होता है, आखिर जंगलों में आग के बारे में आपने देखा होगा न्यूज़ में कि वो आखिर लगती कैसे है। समर के दिनों में जब जो ग्रास होती हैं वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती हैं, तो बहुत ज़्यादा हीट, बहुत ज़्यादा गर्मियों के दिनों में जो ग्रास होती हैं, सूखी हुई घास होती हैं, वो आग पकड़ लेती हैं और घास से ये बहुत ही जल्दी ट्रीज़ में और बाकी सारे फॉरेस्ट में ट्रांसफ़र हो जाती है आग, क्योंकि सारा जंगल ही क्या है गर्मियों में पूरा बहुत सूख चुका है। इसी के कारण ही जो गर्मियों के दिनों में आग लगने की जो घटनाएं होती हैं वो बहुत ज़्यादा सामने आती हैं न्यूज़ वगैरह में, और ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है इस तरह की आग को कंट्रोल करना, क्योंकि एक जगह आग लगी है, एक जगह आग से वो पूरे जंगल में आग पूरी हो क्या होती है, फैलती चली जाती है। तो हमने क्या देखा, कि जो सब्सटेंस है, चाहे पेपर हो गया वो जल्दी जल गया, जो वुड हो गया उसको जलने के लिए क्या लगा, थोड़ा सा टाइम लगा एज़ कंपेयर टू पेपर। और साथ में जंगल हो गया, जंगल में जो पत्तियाँ वगैरह थी, जो ग्रास वगैरह थे वो भी जल्दी हो गया। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो हर एक सब्सटेंस है वो डिफरेंट टेम्परेचर पे आग को, मतलब डिफरेंट टेम्परेचर पे फायर को कैच कर रहे हैं। तो जो लोवेस्ट टेम्परेचर है जिस पे कोई भी सब्सटेंस आग को पकड़ता है उसे ही हम क्या कहते हैं, इग्निशन टेम्परेचर कहते हैं। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आई है कि इग्निशन टेम्परेचर होता क्या है। ये एक ऐसा टेम्परेचर है, एक लोवेस्ट कम से कम वाला टेम्परेचर है जिस टेम्परेचर पे कोई भी सब्सटेंस फायर को कैच कर रहा है। जैसे कि पेपर को थोड़ा सा टेम्परेचर ही चाहिए और वो आग पकड़ लेता है, तो उसके लिए जो इग्निशन टेम्परेचर है वो क्या है, बहुत ही ज़्यादा कम है। इसीलिए हम पेपर या फिर केरोसिन ऑयल को यूज़ करते हैं वुड और coal को जलाने के लिए। तो यहाँ से इग्निशन टेम्परेचर की डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी। The lowest temperature at which substance catch fire is called ignition temperature. इसके बाद नेक्स्ट इन्होंने क्या कहा है कि जो मैस्टिक है, हमने देखा कि मैस्टिक अपने आप तो रूम में पड़े पड़े जो आग है वो नहीं पकड़ती, तो ऐसा क्यों होता है कि वो जब हम उसे दोनों साइड पे, जो मैस्टिक के दोनों साइड होता है उस पर रब करते हैं, उस डिब्बी के साइड में रब करते हैं, तभी वो कैच फायर को कैच करती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे देंगे कमेंट बॉक्स में। आज की वीडियो में हम बस इतना ही बात करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी जो एक दो एक्टिविटी रह गई है वो, और ये जो सेकंड टॉपिक है हमारा वो, इसको डिस्कस करेंगे। I hope आज की वीडियो में आपको जो भी समझाया समझ आ गया होगा। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें कि ऐसा क्यों होता है कि मैच स्टिक की जो तीलियां हैं साइड में रब करने पे ही उनमें आग लगती है। आज की वीडियो में हमने इग्निशन टेम्परेचर देखा, कंबस्टिबल सब्सटेंस देखे, नॉन कंबस्टिबल सब्सटेंस देखे, ये सारी चीज़ें डिस्कस करी हैं और हमने देखा कि आग जलाने के लिए हमें कौन सी चीज़ नेसेसरी होती है। Please do like, share and if you have any doubt you can comment in the comment section. Thanks for watching.